शार्क टैंक इंडिया के अमित जैन ने हाल ही में खुलासा किया कि बिजनेस रियलिटी शो में अन्य जज उनके साथ असभ्य क्यों हैं और वो उन पर पलटवार क्यों नहीं करते हैं। ये सवाल शो के नवीनतम एपिसोड में जैन और साथी शार्क अनुपम मित्तल के बीच विवाद के बाद पूछा गया था। रेडिट ए में मुझसे कुछ भी पूछें सत्र में भाग लेते हुए कारदेखो के सह संस्थापक और सीईओ से पूछा गया कि वो उन लोगों को कड़ा जवाब क्यों नहीं देते जो उनके प्रति अशिष्ट हैं। जैन ने एक शब्द में जवाब दिया, संस्कार या शिष्टाचार। एक अन्य रेडिट यूजर ने सवाल किया कि वह अनुपम मित्तल के शो में उनके साथ अशिष्ट व्यवहार से कैसे निपटते हैं। अमित जैन ने कहा कि शार्क टैंक इंडिया के बाहर उद्यमियों का आपसी सम्मान है। एक तीसरे यूजर ने पूछा कि शो में जितना ड्रामा चल रहा है, उसे देखते हुए क्या ये स्क्रिप्टेड है। जैन ने जवाब दिया कि शार्क टैंक इंडिया पर रत्ती भर भी स्क्रिप्टिंग नहीं है। उन्होंने कहा, शो में जीरो स्क्रिप्टिंग है। अंतर सिर्फ इतना है कि पिच औसतन एक दशमलव एक पाँच मिनट की होती है। आप एक बहुत ही संपादित संस्करण देखते हैं जिसमें टेलीविजन संस्करण में अक्सर गर्म बिंदु हो सकते हैं, जैन ने लिखा। उन्होंने कहा, जब अल्फा हस्तियां एक ही सौदे के लिए लड़ रही होती हैं, तो गर्मागर्मियां भी होती हैं। टैंक शो के बाद ये सामान्य हो जाता है क्योंकि हम परिपक्व लोग हैं। भावनात्मक हैंगओवर टैंक के बाद नहीं है। अनुपम मित्तल और अमित जैन ने शो में कुछ बहुत ही कठिन क्षणों को साझा किया है, जिसमें एक एपिसोड भी शामिल है, जहां शादी डॉट कॉम संस्थापक ने जैन को शार्क कहा था, जिसे कोई नहीं जानता।